चलो भी, अभी नई लिंक मुझे फिर से शेयर करनी पड़ेगी, बस एक मिन खाली है, लिंक शेयर कर दू, वहाँ पर, हमारा जो ग्रूप है, वाटसेप वाला उस ग्रूप पर एक बार लिंक शेयर हो गई, तो फिर स्टार्ट हो जाएगा, मैंने इंस्टाग्राम पर भी ल यह भी लिंक में पहले यहां से हटा देता हूँ, दूसरी वाली लिंक इंस्टाग्राम पर एक बार और डाल देता हूँ, क्योंकि क्या होगा, पुराने लिंक पर क्लिक करेंगे, और फिर जाइन नहीं होगा बच्चों का, तो इसके लिए उस पर एक लिंक डाल देता झाल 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 चलो अभी स्टार्ट करते हैं मुझी ये बताना है कि हम जो ये सलेबस है हमारा जीरो टू हीरो बैच वाला बैच थ्री है ये इसके अंदर हम क्या क्या देखने वाले हैं वो देखो सबसे पहले C language पढ़नी है जो कि पूरी अलरेडी बैच वन हमारी चल रही है अभी खतम हुई मेरी अभी बैच टू बैच थ्री शुरू की तू जो चल रही है वो शाम को चल रही है अब जो बैच फोर चालू होगी वो एप्रील में चालू होगी एप्रील एंड के आसपास तो अभी उसको बड़ा समय है अभी ये बैच थ्री हमारी शुरू हुई है हाँ इसमें जैसे करते करते किसी की एकजाम आ गई तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली क्योंकि जो भी मैं बोल रहा हूँ ये सारे lectures record होंगे application के उपर और वो recorded lecture वहाँ पे automatically upload होंगे जब म तो बोलने की चीज अलग हो गई और वहाँ पे speed बढ़ाना ये दोनों में अंतर है तो वहाँ की भी speed आप बढ़ा के देख सकते हो बार बार देख सकते हो laptop पे देख सकते हो web.coding.in ये जो website है इस पे जाके वहाँ से भी देखा जा सकता है तो उसका भी कोई problem नहीं है बस problem है कि आप उसी mobile में देख पाओगे जिस number से आपका registered है वो app और वो course दूसरे mobile में देखना चाहते हो तो आपको sim card दूसरे में डालना पड़ेगा तब आप दूसरे mobile में देख पाओगे problem ये है उसकी तो इसकील जैसे phone पे application वगरे आप चलाते हो तो उसमें आपका sim card यदि आपके mobile में तो आप transaction कर पाते हो लेकिन दूसरे के इसमें नहीं कर पाओगे आप कभी sim card भी चाहिए mobile number क्योंकि auto detect करता OTP तो software वैसा ही कि जो detect करेगा OTP automatic आपको manually डालने का option नहीं है इसलिए problem ही है तो आप अपने mobile में जिसमें देखना चाहते है उसमें sim card डाल देना आपने जो number दिया हुआ है वो तो बदला भी जा सकता है number लेकिन एक ही बार बदलेगा C language पूरा syllabus जो भी होगा उसका भी मैं बात करता हूं उसके syllabus के बारे में BCA वालों का भी पूरा syllabus इसमें cover हो रहा है उसके बाद BSC computer science वालों का भी पूरा cover हो जाएगा उसके बाद engineering वाले जो है second year में है, first year में है उनका पूरा syllabus चाहे वो mechanical के हो, civil हो, computer वाले हो, IT वाले हो, AI वाले अभी जो नई field आई हुई है, वोई भी field हो, उनका सबका इसमें cover हो जाएगा तो इसलिए common है, हाँ, होता ऐसा है कि BCA में एक chapter पहले होता है, दूसरा बाद में, engineering में एक chapter last में होगा, फिर आगे पीछे, chapters आगे पीछे होते हैं, लेकिन जो सही sequence है, मैं उस sequence से पढ़ाऊंगा, ताकि आपका basic, जब मैं सिखा रहा हूँ, तो कुछ ऐसे topics होते हैं कि जि इसलिए जो topic नहीं पता है, वो पहले पढ़ाऊंगा, एक sequence भी बहुत जरूरी होती, बहुत सारे syllabus गलत है, engineering के भी जो बने हुए है, उन्हें chapters नहीं पता होता, कौन से पहले रखने, कौन से बाद में रखने है, पढ़ाने के हिसाब से बहुत कम सोचा जाएगा, तो ये problem ह होगी ही, तो इस वज़े से है पीछे जगा है, देख लो यहां पे edges हो जाओगे, और last में देख लो स्टार्टिंग में थोड़ी भीड होती है, बाद में कम हो जाएगी, तो आप लोग टेंशन मत लो, आप लोगों को आज नहीं तो कल जगा मिली जाएगी, तो क्या होता है, अगर यहां आगे भी बैठ सकते हैं, अधर है एक जगा बची है, क्या होता है, समय के साथ स्टू स्टी नहीं मारनी है, अब मैं बहुत सीरियस हूँ, लेकिन पांच-छे दिन के बाद हाँ आजाओ, सीरियसने स्क्रम हो जाती है, जैसे आज से जिम जाओंगा, यहां आजाओ, इधर बैठ जाओ, तो अब मैं रेगुलर जिम जाओंगा, दो-तीन दिन जाने के बाद, फिर थोड़ा सा यह होता है कि आज के दिन गैप दे देता है, अरे आज के दिन गैप हो गया, दो दिन तो अभी छुटी, एक काम करते हैं, अब मंडे से शुरू करते हैं, हां मंडे से सही रहेगा, अभी दो ही दिन तो बचा है मंडे को, अब जब मंडे आ जाए, अरे यार एक तारिक को तो 6 दिन बच्चे एक काम करता हूं एक ही तारिक से शुरू करता हूं तो ऐसे वो होते जाता है और बैचेस क्लासेज भी ऐसे ही होते हैं कि बच्चे स्टार्टिंग में सीरियस नहीं होते और बाद में धीरे-धीरे लेट होते जाता है और कम होई जाता है जो बच उसे वैसे भी ऑनलाइन में ही मिलने वाला ऑनलाइन मुझे लगता है 500 स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अड्मीशन लिया है ग्रूप के ऊपर हैं टोकल एप से जिन्होंने खरीदा है वह दूसरे देश वाले भी देख रहे होंगे शायद लेक्चर तो इसके लिए वह लोग भी कर रहे होंगे जो दूसरे देश में हैं अपने आजू-बाजू वाले जो देश हैं और दूर के कई देश है जहां से न्यूजी लैंड से किसी ने जॉइन किया है किसी ने ऑस्टेलिया से लिया है यूएस से खरीदा है कोर्स किसी ने वह अफरीका में कोई तो देश है मुझे आदमी vowahah से खरीद है था वहा पढ़ने के लिए इंडियन ही कए है वही कर रहे है वहाँ का आदमी क्या समजेगा मुझे तो अपना ही कोई आदमी है जो वहाँ गया है और वो सीख रहा है तो खाली वो वहाँ है इसलिए मैं वहाँ की बात कर रहा हूँ और जहां हिंदी समझ में आती है ऐसे आजू-बाजू वाले देश जो होंगे वो लोग भी कर रहे हैं तो कोई भी सीख सकता है कोर्स अब और आगे चलता है हाँ आजाओ बैठो देखो यहाँ पर वहाँ बैठ जाओ C language हमें सीखनी है उसके बाद C++ सीखनी है आप logically अच्छे होने वाले हो C language में इस कोर्स में और C++ में आपकी object oriented programming बड़ी अच्छी हो जाएगी encapsulation यह सब अभी नहीं भी पता होगा आप लोगों को तो कोई बात में अब्स्ट्रैक्शन है inheritance है constructor है डिस्ट्रैक्टर अलग-अलग chapters होते है virtual function abstract class friend function मतलब यह सब कुछ इसके अंदर होता है और इसमें आप logically अच्छे होते हो तो दो चीजों की ही जरूरत होती प्रोजेक्ट बनाने के लिए एक company में काम करने के लिए आपका logic दूसरा object oriented program है और दोनों आपको मिल जाएगा CC++ से मैं यह नहीं बोल रहा हूँ कि बिना इसको सीखे आप developer बनी नहीं सकते मैं ऐसा बिलकुल नहीं बोल रहा हूँ मैं यह बोल रहा हूँ कि यह सीखना बहुत जादा मतलब इसका role बहुत important है यह दो language का इसके बाद मैं data structure and algorithm भी पढ़ाता हूँ पूरा और मेरे वैसे भी program कभी ready meant होते नहीं कि पूरा program ready है मुझे खाली पढ़ना है यह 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 ऐसे कभी नहीं करता बहले 200-300 लाइन का program हो चाहे link list हो यह data structure के अंदर stack हो कुछ program पूरा आप ही के साथ type करूंगा बात करके करते ताकि आप भी सीख पाओ और आपको यह पता चल सके कि पहले कौन सी लाइन लिखनी है बहुत सारे बच्चों को यहीं नहीं समझता प्रोग्राम शुरू कहां से करें और इसके वज़े से coding नहीं सीख पाते तो यह प्रॉब्लम है दूसरी जी स्टार्टिंग का जो एक हपता जिसने रेगूलर्ली दे दिया वो कोडिंग सीख गया समझता और इस एक हपते में एपसेंट रहा उसके बाद वो आया तो वो मुझसे भी नहीं सीख पाएगा इसलिए जरूरी है कि आपके स्टार्टिंग का एक हपता बहुत इंपॉर्ट और सेवंध के सीख रहे हैं तो तो आपकी बात अलग है आप से सीख सकते हो आप यह नहीं बोल सकते में नोन आई ती का हूं सेवंध का कौन सा फिर आईटी का सेवंध का बच्चा तो उसने तो दसवी तक नहीं देखी, आपने दसवी भी देख लिए, बोर्ड इक्जाम भी देख लिए, उसने तो वो भी नहीं देखी है जब वो कर ले रहा है तो फिर तो आपकी बात बहुत दूर की है और non IT का बच्चा अगर कर रहा है, जैसे कोई IT का बच्चा आया, computer engineering में admission ले लिया उसने तो इसका मतलब ये थोड़ी कि उसके अंदर कोई आत्मा चली गई, coding वाली उसको सब आ गया वो non IT का ही था ना, और पहली बार ही वो भी coding सीख रहा है ना तो जब वो पहली बार सीख रहा है, computer engineering वाला और electrical वाला तो non IT का क्या सवाल है, इसका तो कोई ऐसा logic ही नहीं बनता, non IT का कोई भी कुछ भी सीख सकता है, मुझे ये बोलना है, कोई भी कुछ भी किताबे बनी हैं, इंसानों के लिए ही बनी है, और आप इंसान होना तो आपके लिए बनी हुई है, तो आप कोई भी किताब पढ़ सकते हो, किसको भी समझ सकते हो, इसके लिए आपके दिमाग में नहीं होना चाहिए, अब data structure के अंदर searching, sorting technique है, abstract data type किसे कहा जाता है, searching technique, linear search, bubble, binary search, फिर sorting technique है, bubble sort, selection, insertion, quick, heap, merge, bucket sort, ऐसे अलग-अलग techniques है, फिर link list है, फिर उसके बाद singly link list, doubly link list, circular link list, हर एक के अलग-अलग operations, ये data structure किसके का, ये logic ये भी बनाता है, C language, C++ language ये भाशाएं हैं, जैसे हिंदी भाशा हैं, मराथी भाशा हैं, इंगलीश भाशा हैं, तेल्गु हैं, तमिल हैं, गुजराती हैं, अलग-अलग भाशाएं हैं, वैसे ही C, C++ ये language हैं, कप्यूटर की भाषाएं हैं, ऐसे टोटल कितनी भाषाएं हैं? 800 से भी जादा, हमें 800 भाषाएं नहीं सीखनी हैं, हम अपनी असल जिंदगी में भी 3-4 भाषाएं जानते हैं, वैसे ही यहां पे भी हमें 3-4-5 भाषाएं आ गई बहुत हैं, सारी सीखने की कोई जरुवत ही 800 भाषा हैं आप कब तक सीखोगे? उतना तो नहीं सीखना है, जिसमें काम करना आप वहीं सीखोगे ना, आपके समाज में लोग कौन सी भाषा में बात करते हैं, आप वो भाषा सीखना चाहोगे, दूसरी भाषा सीख के क्या करोगे? जब आप उनसे बात ही नहीं करना चा पर आते हो तो सीखना पड़ेगा एक यह चीज होगी दूसरी चीज अब डेटा स्ट्रक्चर कोई भाषा नहीं मैं बोल सकता हूं जैसे आपको किसी के साथ डिबेट करनी है और डिबेट का कोई topic दिया हुआ है complicated वो topic आपने कभी सुना भी नहीं था और आपको बोला गया आ को सोचना पड़ेगा उस topic का knowledge होना चाहिए तब आप किसी से लड़ पाओगे बोल पाओगे नहीं तो कैसे करोगे डिबेट तो डेटा स्ट्रक्चर एक डिबेट की तरह है logic ही है उसमें पूरा logic है उसके लिए आपको एक भाषा चुननी पड़ती किस भाषा में डिबेट करना है data structure using c या फिर using c++ या फिर using java हाँ है जगह नहीं है क्या रुको वहाँ पर शायद है बैठ पाएंगे क्या देख लो एक बार पीछे नहीं होगी तो चेयर मैं मंगाता हूँ रुख जाओ है नहीं है रुख जाओ चेयर लाओ वहाँ से तीन चेयर इधर बीच में रख दो वो ला रहे हैं सर लाएंगे तुम लोग लेट हो गई क्या अच्छा अंदर लगा दो मैं यह बोल रहा हूँ आप लोगों से डेटा स्रक्चर यूजिंग जावा करो भाशा है खाली लॉजिक एकी लिंक लिस्टी पढ़ना है आप अगर किसी से डिबेट करो किसी टॉपिक पे हिंदी में तो भी वही बोलोगे मराठी में तो भी वही बोलोगे और पाइथन के थोड़े अलग है पाइथन के थोड़े एजी हो जाते है प्रोग्राम छोटे हो जाते है ये पाइदा होता है डेटा स्ट्रक्चर यूजिंग पाइथन बाकि ऐसा कोई खास अंतर नहीं है मतलब तो एक ही काम है आप से कहा गया है ये दो डिब्बे है इनको एक दूसरे से connect करो फिर तीसरे डिब्बे को connect करो फिर एक data इसमें रखो एक इसमें रखो इसमें रखो फिर वो C में रखो भाशा कोई भी हो C++ या Java यूज करके रखो रखना यही है करना यही है आपको chatting करनी ही चाहे WhatsApp पे करो च वो आप इससे नहीं दिखता एक बार आपने किसी को भेज दिया Snapchat पे तो वो चला गया तो आप अपनी सेफटी के हिसाप से यह सोचते होगे कि रात को तो मैं online रहता हूँ तो मेरे मामा देख लेते हैं कि ये 12 बज़े तक दो बज़े तक online रहता है तो अभी क्या करूँ एक काम करता हूँ Snapchat चलाता हूँ वहां किसी को पता नहीं चलेगा या तो कोई और application चलाता हूँ जिस पे चैट करूँगा किसी को नहीं पता चलेगा मैं जाग रहा था कि सो रहा था बस यह जादा सेफ है अभी WhatsApp ने भी फीचर लाया हुआ हूँ प्राइवसी वाला online वाला तो वह भी उस करते हैं बच्चे पहले तो नहीं था वह फीचर तो ऐसे करते थे सब लोग तो इसके बाद यह हो गया एक BSA एक सब्जेक्ट उसके बाद आता है जावा और पाइथन यह भी बैंटा पूरा पाइथन बढ़ाने में लगब डेर से दो महीने लग जाता है यह साइमल्टेशी जावा भी पढ़ाता हूं तो उसमें 3 महीने लग जाते हैं तिन-तीन का क्लास होता है जैसे 3 दिन C लैंगवेज चल रही honest तो तीन दिन C++ या फिर Python, वैसे Python लेने वाला हूँ मैं, पहले, C के साथ Python हमारी होगी, और पूने में भी मैं बोल रहा था अभी कि मैं पूने में दो दिन लेने वाला हूँ, Saturday, Sunday, अभी आज मेरा final हो जाएगा, तो आकुरडी करके जो एरिया है, वहाँ पर, शुरू करूँगा मैं, और वहाँ पर भी बहुत जादा students है, बहुत सारे students college के भी ऐसे हैं कि जो आपके भी दोस्त होंगे, जो मुझे जानते होंगे, लेकिन उन्हें यह नहीं पता, मैं यहीं पढ़ाता हूँ, और बताओ भी मतना, फिर क्या होता है, फिर जगा होती नहीं है, और सब offline मांगता है, वो adjust होता नहीं मेरे से, इसके लिए online ही हम बोलता है, सब को क्या आप online ही करो, offline मत करो, और offline मैं खुद नहीं चाहता, जादा धीड हो, उल्टा 10-15 भी रहे न, तो वो जादा सही लगता है, बहुत हो अब तो फिर बोड़ा problem होता है, और यह अभी तो मैं YouTube पे live हूँ, बाद मैं application के उपर live आऊंगा, अभी तो 2-3 दिन चलो, demo चल रहा है, इसके बाद, Java पूरी है, इसमें कुछ collection, chapter तक, interviews, मैं जो Java पढ़ाऊंगा, interview अगर आपने दिया, अभी एकने comment भी किया था, वैसे ब और वो पूछ लिया गया हो, ऐसा हो ही नहीं सकता, as it is आएगा, यहां तक कि अगर आपको एक या दो साल का experience है ना, फिर भी आप Java का जो मैं पढ़ाऊंगा, वही पूछा जाएगा, उसके अलावा कुछ ने, एक यह फायदा, python पूरा cover होगा, जिसमें दो mini project पढ़ाता कि वो food कैसे ले सकता है, फिर उसकी body कैसे increase होगी, यह सारी चीज है, और दूसरा एक smart calculator है, what is the addition of 7 and 9 तुरंद बताएगा, please add 2 and 3 तुरंद बताएगा, ऐसे type का एक छोटा सा mini application भी हम देखता है, इसमें, यह course हमारा 40,000 का था, पिछले साल, यही वाला, जो अभी online लगभग पांच हजार का है, यही course same, जो 6-7 महीने चलता था, और student place होते थे, लेकिन अब मैं placement नहीं बोलता हूँ, हो जाता है, course कर लिया तो सब आई जाता है, कहीं vacancy मिल गई तो हो ही जाता है, लेकिन फिर भी मैं guarantee नहीं लेता नहीं तो अगले दिन फिर आएंगे, आपने बोला प्लेस्मेंट देने को दो अभी, ऐसा नहीं होना चाहिए, तो वो पीछे पड़ जाता है, तो मैं खुद चाहता हूँ, होनी चाहिए सब की placement, लेकिन सब इतने सारे बच्चे हैं, बताओ मुझे, हजार हजार बच्चे अगर रहेंगे, कैसे मैं हर एक को दूँगा, यह भ इसके बाल, एक basic subject है, HTML, CSS, जिसमें आप एक basic webpage बनाते हो, कैसे एक website बनाई जाती है, और basic चीजें कैसे की जाती है, यह हमारे दूसरे teacher है, जो पढ़ाता है HTML, CSS, तो इसको 15 दिन लगता है, इसका जादा कोई tension नहीं है, आसान basic चीज है, जो main main core पूरा है, लगभग 70 to 75% वो मैं ही पढ़ाता हूँ, क्योंकि generally बहुत सारे बच्चे online, जैसे अभी मैं एक दिन वो वीडियो देख रहा था, कि बहुत सारे student जैसे teacher देखके जाते हैं, कि विकास सर खुद पढ़ाते हैं, तो हम सीखेंगे उनके पास जाके, ऐसे बहुत सारे बच्चे, और मैं admission सारे कर कि मैं जो जीजे पढ़ाता हूँ, वो मैं ही पढ़ाऊ, तो इसके लिए ये problem कभी बच्चों को face ना करनी पड़े, और वो उस हिसाब से ही चाहते हैं, करना तो उन्हें मिलना चाहिए, STML CSS हो गया, उसके बाद, जावा स्क्रिप्ट के लिए हमारे दूसरे टीचर है, जो अल्रेडी इनको 6-7 साल का experience है, इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, और Android के applications बनाते हैं, प्ले स्टोर पे उनके बहुत सारे applications हैं, गेम्स डाले हुए हैं उन्होंने, जिसके काफी अच्छ चेतन सर ये पढ़ाते हैं सब्जेक्ट, और एक टीचर है, दूसरे, तो चेतन सर का खुद का package ही 40 लाग के आसपास का है, जो Node.js पढ़ाते है, React पढ़ाते हैं, और भी सब्जेक्ट है, तो Node.js आपको मिल ही जाएगा, दूसरे टीचर पढ़ाएंगे वैसे इसको, उसके इक्सप्रेस सीख सकते हो, आप चाहो तो अगर आपको लगता Node नहीं, एक्सप्रेस करना है, तो आपको option है, नोड एक्सप्रेस, ये company के लिए है, ये technology, backend technology है, जिसमें आप company में जब काम करोगे, अब backend, frontend क्या है, सब मैं बताने वाला हूँ, इसका अप्टेंशन मतलो, उ इसे आपने पहली बार Facebook चालो किया, और आपने sign up किया, sign up करने के बाद क्या हूँ, वो पहली बार store हुआ कहीं तो ताकि अगली बार login करो, तो login हो जाए, तो आपकी information जहां store हो रही है, उसको database कहा जाता है, और database के अंदर data रखते कैसे, निकालते कैसे, उसके लिए आपको project बनाना सिखाया जाएगा, सर खुद बनाते रहेंगे, आप भी बनाते रहोगे, सीखते रहोगे, जब पूरा बना के हो जाएगा, तो हो गई आपकी internship, internship में यही तो होता है, company बोलती है, आओ, बैठो हमारे पास, और एक project बना डालो, बस फरक यह है कि वो सिखाते नहीं ह खुद से करना पड़ता है, यहां हम सिखा देते हैं, फिर आप बना लेते हो गई internship आपकी, तो उसके लिए भी कोई problem नहीं है, तो जैसा project होगा, उतने महीने का, आप तीन महीने से project बना रहे थे तो तीन महीने का later मिल जाएगा, आप छे महीने से बना रहे थे तो छे महीन अब ही देखो, C language पर आता हूँ, C language 1972 में बनाई गई थी, यह जो language है, 1972 में, operating system को बनाने के लिए बनाया गया था इसको, कि एक operating system बनाई जा सके, operating system जानते हो, Windows, Mac, Linux, Unix, दुनिया में ऐसी कुछ operating system है, जिसमें से आप शायद Windows चलाते होगे, कोई Mac चलाता होगा, कोई और कोई चलाता होगा, Linux कोई चलाता हो, companies में तो Linux यूज़ करते हैं, तो उस operating system को, Unix, Linux, उस समय इस language को बनाया गया था, जिन्होंने बनाया था, उन्होंने कभी यह नहीं सोचा था, कि इससे software को develop किया जाएगा बाद में, ऐसा नहीं सोचा गया तो उन्होंने, उनका नाम है, Dennis Richie, इन्होंने बनाया था, 1972 में, बाद में कुछ समय के बाद, एक student आया, इनके पास PhD कर रहा था, यह जहां काम करते थे, उस lab का नाम था, Bell, यह इसी lab में काम करते थे, और यह lab जानते हो कौनसी company के अंदर, AT&T नाम की एक company है, US lab, तो US के अंदर एक company है, AT&T, और वहाँ पे एक lab है, Bell Lab, वहीं पे यह काम करते थे, कौन, Dennis Richie, उनसे मिलने एक लड़का आया, उसने बोला कि मैं PhD कर रहा हूं इस समय, और मैंने आपकी C language को पढ़ा है, मुझे लगता इसमें कुछ changes करने चाहिए, एक concept है class नाम की, वो add करना चाहिए, मैं उसी पर research कर रहा हूं, तो मैं एक language बनाना चाहता हूं, उस लड़के ने research की उनके पास आके, और उसने एक language बना डाली, C with Classes उसका नाम था, C with Classes, उसने बना डाली उस नहीं बदला, वो जो लड़का आया था, PhD कर रहा था, उसने ऐसा किया, और उस समय की बात है, वैसे वो जो लड़का था, उसका नाम थी जार्न स्टोस्टप जिन्होंने C++ language को बनाया है, और उस समय वो PhD कर रहे थे, और उन्होंने उस language को पूरा किया, 1979 में बना लिया था सोचो, 72 में CI, इन्होंने 2-3 साल तो पढ़ा होगा, कमी लगी, तुरंद बना दिया, 79 में, US में, US में एक skill बहुत होता है, लोगों को, वहां के, आप देखोगे तो ratio में, आप दूसरे देशों में, start-up जादा होते हैं, वहां पे बड़े-बड़े, जो भी होते हैं, रिस इतका, वहां पे culture है, तो, यह सब चीजे होने की वज़े से, पैसे आ जाता है, तो कुछ तिमाक लगाते हैं, बच्चे कोई, या तो हार जाता है, कोई आगे, हाँ, पढ़ाई लगबग सबकी होती, अच्छी, तो अगर वो हार भी गया, तो कही न कही नौकरी करेगा, नह जो कमपणी है, लगबग आपको मिलेगी वहां की, तो software की तो बहुत है, यह एक है, और डेनिस रिची के बाद जो थे, जिन्होंने C++ बनाई थी, उनका नाम Bjar Strow Strap था, यह कभी-कभी YouTube पे लाइव आता है, आप अगर देखोगे, C++ के बारे में कुछ बताता है, नय अप क्योंकि अवो इस दुनिया में नहीं है, 19-2011 के आसपास तक थे वो, और अब नहीं है, इसलिए उनकी एज जादा थी, शायद पता नहीं, 64 years तक कुछ उनकी एज रही, मैंने मुझे भी आद नहीं है, वैसे भी एज थोड़ी बताने के लिए आया हूं मैं, तो बस नॉले एक लैब है, और उस लैब का नाम है, बेल लैब, वहाँ पे इनोंने बनाया है, बस यहीं समझना है, US में, अब तो सब कुछ US का ही है, नेदर लैंड्स में बनी थी पाइफन लैंगवेज, और उसे, किसी और ने, गीडो और रॉसम ने बनाया था, उन्हें एक शो बहुत पाइफन और फिर वो नाम दिया, वैसी गहानी है, जावा को बनाया था, जेम्स गोसलिन है, और जो जेम्स हैं, उनके एक दोस्त है दिल्ली के, आई आई आईटी दिल्ली से पास आउट थे, विनोद, विनोद खोसला नाम है, इन्होंने मिलके ही कमपनी शुरू की थी, 1982 क सन माइक्रो सिस्टिम्स नाम थी, बाद में इनका कुछ आपस में कोई बात हुई होगी, तो विनोद खोसला ने कमपनी छोड़ दी, 85 के आसपास, फिर 1991 में इन्होंने जावा बनाई, नाम तो पहले ओक दिया था, ओ, एक, ये नाम था पहले जावा का, पापी राइट का इशू आ गया, पहले तो पता ही देर में चलता था, अभी तो आप देख सकते हो, इंटरनेट पे ये नाम किसी ने लिया है कि नहीं, तुरन सर्च करो, हाँ, कोडिंग सीको, रजिस्टर्ड है, विकास सिंग के नाम से, तो ये हम नहीं ले सकते, कोई और, हाँ, ये ले सकत अब क्या नाम रखना चाहिए, तो सिल्क नाम भी सोचा था, लेकिन सिल्क नाम नहीं मिला, वोट्स दिये, उनके ही दोस्तों ने, सब कॉफिस के जो थे उन्होंने मिले के, तो जावा को ज्यादा वोट्स मिले, जावा वैसे कॉफी का टाइप होता, कॉफी आप लोगों इसलिए जावा का लोगो आप देखो के तो ऐसे आपको दिखाई देगा, ऐसे चाय है और कुछ कॉफी है, सौरी और इसमें आप निकल रही है, आपने कभी नोटीस करना जावा का लोगो, तो ऐसे दिखाई देगा, क्योंकि जावा एक कॉफी का टाइप है, ब्रीड जिस से बने हुए है, जितने भी डिवाइस ब्राइवर्स होते हैं, वो C लेंग्वेज में बनाया जाते है, आप बोलो के डिवाइस ब्राइवर्स क्या होते हैं, जानते हो, कोई जानता है यहां पर, देखो, ऑनलाइन चल रहा है कि नहीं, क्लास पता लगे सिप आफ लाइन ही चल रहा है, चल तो रहा होगा, खाली चेक कर लो, हां बताओ, क्या कोई जानता है, डिवाइस ड्राइवर्स क्या होता है, भोलो चल रहा है, डिवाइस ड्राइवर्स किसी ने सुना है, जैसे आपने एक नया प्रिंटर खरीदा, उससे तो आप डिवाइस बोलोगे, उसके साथ एक cd मिलती है आप printer लेके आए घर पे और आपने सोचा चलो कुछ print करते हैं उसको connect किया अपने laptop या computer से लेकिन वो ना connect नहीं होने वाला printer आप print कुछ नहीं करा सकते direct connect करो print होने लग जाएगा ऐसा नहीं होता कभी पहले उस printer की पूरी information आप अपने computer को दे दो क्या ये चलता कैसे है इसको चलाते कैसे है इसका नाम क्या है और ये work कैसे होगा पेज को print कैसे किया जाएगा ये सब कुछ पहले बताओ जैसे एक बच्चे को पहले बताना पड़ता है कि कोई अगर आएगा तो उसे कोई नया device करूंगा तो कुछ नहीं बोलेगा पहले मुझे बताना पड़ेगा और मैं मुझे नहीं बता सकता क्यूंकि वह सुनता नहीं उसके पास कान नहीं उसको मुझे CD से बताना पड़ेगा software की मदद से बताना पड़ेगा और वो software उसे device driver कहा जाता है किसी भी device को चलाने के लिए जिस software की जरूरत है वो device driver WhatsApp device driver नहीं है printer के साथ जो software आएगा वो device driver है अभी मैं जिस पे लिख रहा हूं ये जो pen मैं use कर रहा हूं जैसे online वालों को भी दिखा दूँ यहां पे यह देखो आप लोग भी तो जिस पे मैं लिख रहा हूं इस समय जब मैंने इसको पहली बार connect किया था यह भी नहीं चल रहा था इसके साथ भी CD थी फिर मैंने देखा अरे मेरे laptop में तो CD लगाने का slot ही नहीं है अब क्या करूँ तो फिर मैं इंटर्नेट पे गया और मैंने यह model सर्च किया कौन सा है डाल दिया कि यह model है और ड्राइवर डाउनलोड गूगल पे लिख दिया तुरंत आ गई वेब साइट आई उस पे क्लिक किया software डाउनलोड हो गया सीडी वाला अगर आपके पास सीडी के लिए जगा है अभी आजकल के laptop में कहां आते हैं वह सीडी तो बंदी हो गई भीरे भीरे अब पेंटर्यव चल रहा है उसके पहले तो फ्लॉपी चलती थी फ्लॉपी आती थी छोटी सी वह लगती थी आप ब्लैक कलर की ऐसे कैसे होत विंडोस 10 अपडेट किया जाता है जब आपके laptop को 11 किया जाता है तो फेंटर्यू से हो जाता आजकल पहले सीडी से होता था तो जो software वाला होता था जो यह सब डालता था उसके पास एक बैग हुआ करती थी बैग में ऐसी सीडी होती थी बहुत सारी 30 अलग अलग यह इस ग गेम डाल सकते हो कि हाँ डाल सकता हूं 100 रुपय लगेगा अच्छा ठीक है फिर मट डालो ऐसे उस टाइम की बात है मुझे वह समय याद है कि जब यह चीजे हुआ करती थी अभी तो कोई टेंशन ने इंटरनेट पे जाओ डाउनलोड कर लो तुरंत हो गया उस समय तो पा पाच-पाच इंटरनेट अरे और 30 MB मिला ही है टोटल आज खाली Google.com डालने पर जब Google खुल जाता था तो भी खुश हो जाते थे हम खाली वह पेज खुल जाए तो भी अरे हमारा इंटरनेट चल रहा है हम जुड गए दुनिया से ऐसा फील होता था जब पहली बार चलता थ खाली बाद में उसमें कुछ डालो, सर्च पे क्लिक करो फिर result आता था अभी क्या होता है कि हम डालता है तो suggestion पहले ही आ जाता था पहले नहीं आता था हमारे टाइम पे तो थाई नहीं ऐसा आप भी बोलोगे हो सकता है बीस साल के बाद ऐसा फिर टिकनोलोजी तो आने ही वाली है समय को कम किया जा रहा है और यह डिवाइस ड्राइवर जितने भी होते हैं जैसे यह मैं जिस पर लिख रहा हूं यह पेंट टैबलेट हो गया प्रिंटर हो गया या मोबाइल जब आप खरीदते हो सैमसंग पीसी सूट या अलग-अलग कंपणी इसके भी ड्राइवर्स आते हैं तो यह सारे ड्राइवर्स जो है जैसे आप वह थम स्कैनर आता है देंको थम स्कैनर आप उस पर अपना थम होगे लिए रखते हो वह वा प्रिंटी की जरूरत नहीं डाइरेक्ट लगाओ अब आप माउस कनेक्क करते हो माउस डायरेक्ट चलता इसका यह मतलब नहीं माउस का सौफवेर जो है माउस के अंदर ही था नहीं जब विंडोज अभी मेरा 11 है जब बनाई जा रही है उसी समय माउस के बारे में बता दि पेंट ड्राइव अपने आप चलता उसकी क्या अलग से सीडी आती नहीं वो चल जाता था क्यूंकि कुछ चीज़ों कॉमन चीज़ें जो दुनिया में हर कोई यूज करता है लफटॉप के साथ अब हर कोई वो एक ही इप्सन का प्रिंटर थोड़ी खरीदने वाला उसी होता तो हो सकता विंडोज 11 वाले उसको भी डालके दे देते आपको पहले तो यहां तक की स्पीकर का आवाज नहीं आता था जब आप विंडोज डालते थे तो जब गाना प्ले किया जाता तो गाना नहीं सुनाई देता था उसके लिए अलग से रियल टेक नाम का एक देरे अपडेट सुए वही जितने भी डिवाइस ड्राइवर से लगभग सारे के सारे मैं बोलूंगा 95% सी लैंग्वेज में ही बनाये जाते आज भी लैंग्वेज आज बहुत पुरानी लैंग्वेज है 1972 मतलब सोचो कब की लैंग्वेज है 1990 1991 में तो पाइथन आई जावा आई जावा स्क्रिप्ट उसके बाद आई एट में मतलब सब बाद में आई हुई है यह सोचो कितनी पुरानी फिर भी कितनी पॉपिलर है C और C++ उसके बाद C लैंग्वेज में पाइथन जो है न यह स्लो लैंग्वेज है इस वज़े से क्या किया पाइथन ने चाला की क्या दिखाई जानते हो उसकी जितनी भी लाइब्रेरी जैसे अगर करना है तो हम दाज नाम की एक लाइब्रेरी है मैट प्लॉट लिब नाम की ऐसी अलग-अलग लाइब्रेरी जै पाइथन की सबका कोड जो है ना C लैंग्वेज में लिखा हुआ इड़ोने ताकि क्या हो जाया प्लॉट जाया है तो पाइथन बड़ी सलो है जब स्पीड की बात आई तो फिर C यूज करो जावा करो पाइथन ने यससे कोई ट्रांजेक्शन करना उनलाइन उसमें बहुत स्पीड लगती है तो जावा में हुआ है वह सिक्योर चाहिए सिक्यूरिटी भी बहुत देती जावा तो आप जो ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करते हो अपने कार्ड नंबर की डिटेल डालते हो एक स्पाइरी वगेरे डालके सीवीवी डालके एंटर करते हो एक पेज लोड होता है डू नॉट प्रेस बैक बटन लिखा होता है फिर OTP आपको आता है वह जो पेज है ना 3 प्रोम C++ में बना है Mozilla Firefox C++ में बना हुआ है Spotify Python में है Netflix Python में है बहुत सारे अलग-अलग यह हैं जो अलग-अलग C++ में एड़ रीडर, Photoshop, Premiere, PUBG अगरे जितने भी गेम से वह सारे C++ में बने हुआ है Call of Duty है जितने भी बड़ेगे, Multiplayer Online Speed है उसके पास, C++ में ही बनते हैं आपका भी देखना तो C++ developer भी बहुत है जो काम करते हैं लेकिन हम जनरली हमारे college का syllabus ही ऐसा होता है Project हमें C++ में नहीं बनाना होता, Java, Python, JavaScript में बनाना पड़ता है इसलिए हम कभी C++ में करियर करने के बारे में सोचते ही नहीं हम अपने college के हिसाब से चलते हैं college के syllabus के हिसाब से हमने project किसमें बनाया हम उसके में vacancy ढूडते है नहीं तो C++ में भी vacancy होती है बच्चें वहाँ पे भी करते हैं तो यह एक चीज हो गई डूसरी बात मैं आपको बता देता हूं कि software hardware अलग-अलग बात है hardware मतलब आप जिसको चूँ पा रहे हो RAM को चूँ सकते हो प्रोसेसर को चूँ सकते हो अब चूँ सकते हो मतलब उसको खोलना पड़ेगा laptop को तब चूँ सकते हो लेकिन यह सारे hardware और जो आप जिस software मतलब जिसे चूँ नह नहीं कर पा रहे है वह software तो एक आसान भाशा में मैं बता रहा था आपसे तो अब hardware को मेरे इस laptop को चलाने के लिए मुझे एक software की जरूरत है जो है Windows का मेरा operating system अगर मैं operating system डिलीट कर दूँ इसमें से तो computer चालू ही नहीं होगा मेरे mobile में से अगर android 13 मेरे mobile में अगर मैं delete कर द operating system जरूरी है उसके पे ही सब कुछ dependent है वही सब कुछ करवाता है अब आपको यह समझना है कि मैं जो programs लिखने वाला हूँ C language के उसके लिए मैं एक software डाउनलोड करूँगा जिसका नाम है code blocks हाँ आप चाहो तो turbo c++ यूज़ कर सकते हो difference बताऊंगा बात में क्या है डेव c++ vs code ऐसे कई software है जो आप download करके चला सकते हैं देखी यह चीज़ है लेकिन मैं code blocks यूज़ करूँगा काफी lightweight लगता उसे download कैसे यह मेरे पास है यह क्या है देखो यह software है इसे मैं open करके दिखाता हूँ download कैसे करना भी बता देता हूँ mobile पे coding यदी करनी है वो भी बताता हूँ रुप जाओ जैसे किसी के पास laptop नहीं होगा online वाले बच्चे हैं वो चाहते हैं नहीं मैं जल्दी से सीख लू laptop दो महीने बाद घर वाले लेने वाले है चार महीने बाद तब सीखने से अच्छा अभी से शुरू कर दूँ जब लेंगे लेंगे अब तक तो हो जाएगा तो यह software है code blocks नाम का यहाँ पे एक option है file का यहाँ पे एक option है new का और यहाँ पे एक option है empty file का इस पे click करो अब जो program लिखना है यहाँ लिखना है अब program लिखते कैसे हैं क्या लिखते हैं यह तो मैं आपको बहुत detail में बताऊंगा एक चीज़ और बता रहा हूँ अगर मेरे पास नहीं सीख पाए तो कहीं नहीं सीख पाऊंगे यह भी धियान रखना है यह भी बता सकता हूं मैं guarantee के साथ अब जो कर चुका है वो भी बताएगा मेरे पास students हमेशा reference याते है पेड मार्केटिंग मैं नहीं करता पेड मार्केटिंग तो जनरली message post तो मैं भी डालता हू पेड नहीं करता कभी पेड पे मैं चाहूं तो बहुत students यह कर सकता हूं लेकिन जरूरत ही नहीं पढ़ती तो और दूसरी चीज़ जो भी आता वो reference से आता वो उसको बताएगा वो उसको बताएगा अरे तू भी वहाँ जा अच्छा पढ़ाते हैं मैंने खुद किया हुआ एक लाग भी देता तो भी problem नहीं था ऐसा पढ़ाते हैं इसलिए बिंदाज जा ऐसे बाते होती बच्चों की तो बच्चे खुदी बताते हैं मुझे तो इसलिए यह चीज ध्यान रखना और lecture starting के बहुत important है वो आपके लिए जरूरी है वो अच्छे से करना दूसरी चीज अब यहां में प्रोग्राम लिखना है मैं अगले lecture से ही बताने वाला हूँ कल हम lecture लेंगे जब सुबह हां मैं यह भी बोल देता हूँ 5-10 मिनिट आगे पीछे हो सकता है एक तो सबसे बड़ी चीज है कि आप देखना जितने भी lecture होंगे कभी laptop में कोई problem नहीं आएगा ना क और उसके बड़ डारेकल रीस्टार्ट हो वह बंद हो गया तो मैं बोला इसको आज ही होना था और इसी समय पे होना था इसके पहले बालविकों बहुरहता हृतए और इतने दो महिनों से भी नहीं हुआ था जब यह थे तो होता हुता ही है जाने तो इससे कोई problem नहीं है अ इसके पास laptop नहीं है उनके लिए mobile पर ब्राउजर तो चलाते ही हो आप लोग प्रोम वगरे कोई भी पहली website आ जाएगी आपको लिखना C compiler आपको program लिखना है न इसके लिए यहाँ पर क्लिक करो कोई भी website पर सब compiler यह क्या आ गया अब आपको कोड़ी यहां करनी है कोड कैसे लिखते हैं यह क्या लिखा यह भले आपको ना समझे जाने दो मैं पढ़ाऊंगा आगे बस बता रहा हूँ यहाँ पर run का option तुरंत hello print हो जाएगा hello world हो गया मुझे hello नहीं मुझे hello आशीश प्रिंट कराना है और यहां से करता हूँ run और यहां पर आ गया hello आशीश देख सकते हो आ गया यहां से कर सकते हो कोड़ी हा लेकिन यह सारी चीज़े मैं आपको बाद में बता दूंगा आपको करना क्या है ख्रोम पर जाना है कोड़ी सीखन डाउनलोड या तो अपने एप पे भी है कोडिंग सीखो एप के ऊपर मैंने डाला हुआ है कोड़ ब्लॉक्स स्टडी मटेरियल के अंदर चेक कर लो कोड़ ब्लॉक्स दाउनलोड पूराना वर्जन वह ऐसा वर्जन है कि विंडोस सेवन भी लैप्टॉप होगा जिसके पास बहुत पूराने से पूराना उसमें भी चल जाए यह नए वाले नहीं चलते है तो इसके पास विंडोस सेवन कुछ बहुत पुराने और उपर ही आपको ऑप्शन दिखाई देगा कोड़ ब्लॉक्स वहां से भी कर सकते अब मैं इस पर जा रहा हूं कोड़ ब्लॉक्स देखो कोड़ ब्लॉक्स डाउनलोड इतना ही लिखना आ गया पहली वेबसाइट लिखा हुए यहां लिखा हुए मुझे पहला दूसरा दिसरा चौथा मैं बोलता हूं मुझे चौथावाला चाहिए इसको क्लिक कर दो डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा और कुछ नहीं करना चौथावाला ही करना इसको ही डीटेल में मुझे अगले लेक्टर मों बता ना कमपाईलर क्या होता है यह compiler का नाम है, यह क्या चीज है, यह क्या करता है, एक एक चीज आपको पता होना चाहिए, यहाँ तक कि मैं कॉमा दे रहा हूँ, तो क्यू दे रहा हूँ, यह भी मालूम होना चाहिए, तभी सीख पाऊँगे, कुछ भी मिस नहीं होना चाहिए, कि जाने तो यह क्यू तो चोड़ने जा रहा था बच्चों को हो गया क्लास कहां रहते हो तो ट्रैफिक जादा थीक है ठीक है हो गया है चोड़ी रहा हूं बस मैं इनको भी बाय बोलने ही जा रहा था उतने में तुम लोग आ गए तो मैंने यूट्यूब पर डाला हुआ है कोडिंग सीखो चैनल पर जाना लाइब आया था मैं अभी डिस्कनेक करूंगा तो वीडियो अपने आप आ जाएगा सर्च कर लेना वहां पर कोडिंग सीखो चैनल लाइव के आप्शन में जाओगे तो तुम्हें लेटेस्ट वीडियो मिल जाएगा देख आपको चालू हो गया इधर ही किदर दिखाई देगा अपने अभी वह स्टार्ट हो जाता है डाउनलोड यह पेज चलेगा और अपने आप कहीं क्लिक करने की कुछ ज़रूत नहीं बस उस लिंक पे क्लिक करना आपको दिखाई देगा यह कभी-कभी डिपेंड करता है इसक उसको चालू करना नेक्स्ट नेक्स्ट पिनिश हो गया डाउनलोड और कुछ भी नहीं करना आयो बस बाकि आपको भी पिर ऐसा दिखाई देगा आपने हो सकता वाटसेप कभी डाउनलोड कीया और लाप कीडा में हो सकता है चीलीगराम को अतरीद में आप है तो आज इतन आप लोगों का कोई सवाल है तो पूछ सकते हो हाँ किसी को कुछ पूछना है आप नए हो इसलिए नहीं पूछ रहे हो क्या ऐसा कुछ है पूछ सकते हो जिसको जो भी हाँ पूछो देखो सब मैं पढ़ाऊंगा तो टीचर क्या पढ़ाएंगा ऐसा भी हो जाता है तो कुछ सब्जेक्ट्स मैंने चुन लिये हैं कि जो सबसे कॉंप्लिकेटेड हैं वही मैं पढ़ाता हूं जो बच जाता है नॉलेज होना अलग चीज है उस नॉलेज को देपाना अलग चीज है नहीं तो बहुत सारे लोगों के पास नॉलेज होके भी नहीं दे पाते अच्छे से और बच्चों को समझता नहीं होता ऐसा आपके पास कम नॉलेज है लेकिन आप दे पा रहा है हो सामने वाले का फाइदा हो पा रहा है तो उस नॉलेज की कीमत है नहीं तो उसकी कोई कीमत नहीं है आपने जो कीमत दी है वो गलत दी है एक यह चीज ज़रूरी है तो इसलिए मैं कोशिश करता हूं क कि जो complicated subjects और starting के एक बार बच्चा तयार हो गया फिर तो पढ़के भी कर लेगा वो उसको किसी के पढ़ाने की जरूरत नहीं है फिर तो वो चीजे आप कहीं भी इंटरनेट पर जाओ सब्सक्राइब है तो इसलिए वो चीजे मैंने ऐसे की हुई है तो complicated चीजे पहले समझा दूँ बेसिक से सिखा दूँ एक बार बच्चा तयार हो जाए फिर तो कोई बात ही नहीं है ठीक है चलो फिर बाएस अब को बाकी देखते हैं अगले लेक्चर में कल सब्सक्राइब होती है तो बैटने को जगा नहीं मिलेगी जिसका रेजिस्टर होगा वही बैट पाएगा ध्य आदकना चलो